उससे अगर आपको प्रॉफिट आ रहा है तो स्टाइल कभी चेंज नहीं करना। 60-70% का स्ट्राइक रेट आ रहा है तो क्वांटिटी डबल कीजिए। किसी का भी स्टाइल हो, आपको अगर अपने स्टडी से जो पैसा आ रहा है कभी भी उस स्टडी को चेंज मत करिएगा। एक शेयर नहीं, एक कंपनी नहीं, एक quantity. Quantity should be one. एक मतलब एक लॉट नहीं, सिर्फ एक शेयर, एक क्वांटिटी। हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों की डिमांड पर फिबोनाकी का टॉपिक, फिबोनाकी के दो वीडियोस बनाऊंगी। एक जो मैं support और resistance की तरह उसको यूज़ करती हूँ और दूसरा, दूसरा तो उसे देखेंगे हम सेकंड पार्ट में ही। अभी से कैसे बता दूँ, थोड़ा तो सरप्राइज बने रहने दीजिए। इतना श्योर है कि आपको मज़ा आएगा। मैं जो भी चीज़ें सिखाती हूँ, मैं खुद उनको कैसे यूज़ करती हूँ, खुद कैसे उनको देखती हूँ, समझती हूँ, वो आपको बता रही हूँ। ये ज़रूरी नहीं कि मेरी स्टडी आपकी स्टडी से मैच हो, मेरी नॉलेज आपकी नॉलेज से मैच हो। तो इसीलिए क्या करिएगा कि जब ये वीडियो देख लें, अगर आप इसी तरह से फिबोनाकी यूज़ करते हैं या आप अपने स्टाइल से जो भी यूज़ कर रहे हैं, उससे अगर आपको प्रॉफिट आ रहा है तो स्टाइल कभी चेंज नहीं करना। किसी का भी स्टाइल हो, आपको अगर अपने स्टडी से जो पैसा आ रहा है कभी भी उस स्टडी को चेंज मत करिएगा। हाँ, कुछ ऐसी चीज़ें कभी-कभी हमको उसी स्टडी को फाइन ट्यून करने के लिए मिल जाती है, जिससे हमारा थोड़ा सा प्रॉफिट और बढ़ जाए, लॉस थोड़ा और कम हो जाए। बस उसे वहीं तक यूज़ कीजिएगा। हाँ, अगर आप बिल्कुल नए हो इस टॉपिक के लिए तो इसे अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा और स्टार्ट करिएगा बहुत ही छोटी क्वांटिटी, जैसे एक क्वांटिटी से स्टार्ट किया, एक शेयर नहीं, एक कंपनी नहीं, एक quantity. Quantity should be one. एक मतलब एक लॉट नहीं, सिर्फ एक शेयर, एक क्वांटिटी। और ट्राई कीजिए 8-10 बार, अगर आपका राइट जा रहा है तो क्वांटिटी को डबल कीजिए। अगर उसमें भी आपका 6-8 बार 60-70% का स्ट्राइक रेट आ रहा है तो क्वांटिटी डबल कीजिए। मतलब स्लोली स्लोली आप प्रैक्टिस करते जाइए, आगे बढ़ते जाइए, एक ही दिन में कुछ नहीं होता। तो फ्रेंड्स, हम सबसे पहले ये समझते हैं कि फिबोनाकी होता क्या है। फिबोनाकी के कुछ नंबर्स होते हैं, जैसे हमने ऑड नंबर्स, इवन नंबर्स ये सब सुन रखे हैं। ऑड नंबर्स जैसे 1, 3, 5, 7, 9, 11, ये सब ऑड नंबर्स हैं। इवन में 2, 4, 6, 8, 10, 12, ये इवन नंबर्स हैं। वैसे ही फिबोनाकी के नंबर्स हैं। कुछ लोग फिबोनाकी बोलते हैं, कुछ लोग फिबोनाची बोलते हैं। तो यहाँ से मैं इसको सिर्फ फिब बुलाऊंगी इन शॉर्ट। तो फिब नंबर्स, फिब नंबर्स क्या होता है, लेट अस स्टार्ट। तो फिब नंबर्स मैं आपको एक्सेल शीट पर दिखाती हूँ। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला ज़ीरो, ज़ीरो के बाद वन। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, ये दो नंबर्स को ऐड करेंगे, वन और फिर प्लस ये नंबर। क्या हुआ, फिर से वन आया, कोई बात नहीं। अब हम वापस क्या करेंगे, इक्वल टू ये नंबर प्लस ये नंबर ऐड करेंगे, डेफिनेटली वन के बाद टू ही आता है। फिर इसी को हम क्या करेंगे, अब इतनी मेहनत क्यों करें हम, तो हम इसी को पुल डाउन कर लेते हैं, हमारे पास ऑटोमेटिक कैलकुलेशन बन जाएगा। तो आप देख रहे होंगे कि ये सब जो प्रीवियस नंबर्स को ऐड किया गया है उसी से बना है। One two three five eight thirteen twenty one thirty four fifty five eighty nine. अगर ये सब नंबर्स देखें तो ये नंबर्स हमको बताते हैं कि हमारी लाइफ में भी ये नंबर्स इंपॉर्टेंट है। जब से हम पैदा होते हैं और जब तक इस दुनिया में हैं, ये नंबर्स हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट है। ये आपकी और हमारी सबकी एज पे भी बताते हैं कि इस एज में there is something important value. वैसे ही उस अगर हम देखें तो स्टार्स हैं, फ्लावर्स हैं, सी वेव्स हैं, सब कुछ फिब या फिब ratios पे है। इवन हमारा बॉडी पार्ट्स भी जो है वो फिब ratios में एक से दूसरा है। मैं इसकी डिटेलिंग में इसलिए नहीं जाऊंगी बिकॉज इसके वीडियोस बहुत सारे बने हुए हैं, आप देख सकते हो fibonacci ratios वगैरह पे और उनका नेचर के साथ संबंध, तो ये आप देख लीजिए। अब यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि मैं किसी भी नंबर को किसी भी नंबर से डिवाइड करती हूँ तो एक फिब रेशियो आता है। बिकॉज ये fibonacci नंबर है तो किसी भी नंबर को किसी भी नंबर से डिवाइड करती हूँ तो एक रेशियो आता है। तो चलिए मैं यहाँ पर 21 से 13 को डिवाइड करती हूँ, क्या आया 1.61। अब यहाँ से मैं लेके इसे नीचे जाऊंगी, वो ही रेशियो आएगा 1.618, राइट। अगर मैं इसको राउंड ऑफ कर देती हूँ इन सबको तो वही नंबर आएगा 1.618, जो कि एक फिब रेशियो है। Reduce the zeros, keep on reducing it, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद आप देखोगे कि ये स्टडी हो गया। अगर मैं जीरोस बढ़ा भी देती हूँ तो 1.618 स्टडी है और आगे के डिजिट्स भी स्टडी हो जाते हैं। वही जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं वो स्टडी हो जाते हैं। अब ये तो मैंने 21 को 13 से किया, फिर बाद में 34 को 21 से। लेट अस से मैं यहाँ पर आकर 21 को एट से डिवाइड करती हूँ तो 2.62 मतलब 2.618। तो इस तरह से मैं किसी भी नंबर को 2.618 जो स्टडी हो गया आगे जाके, इसे के हम ज़ीरोज़ हटा देंगे, थोड़े कम कर देंगे ज़ीरोज़, आगे 2.618। अब दूसरा कोई भी डिजिट हम किसी से भी डिवाइड करके देते हैं। अब यहाँ पर आकर हम क्या करते हैं, 13 डिवाइड बाय 21, क्या फिब रेशियो आ रहा है, 0.618। ये 0.618 ही आएगा। इसको मैं कंटिन्यू नीचे तक ले जाती हूँ, फिर वो स्टडी दिख जाएगा आपको। 0.618, ज़ीरो कम कर दिए, राइट। मतलब ये जो लेवल्स हैं जैसे 0.618, 0.38 या 38%, 61.8%, 1.618, ये जो है ये फिब ratios हैं। क्यों? क्योंकि ये फिब नंबर से ही डिवाइड किए गए हैं, इसलिए ये फिब ratios हैं। हमें इतनी मैथमेटिक्स में या इतने कैलकुलेशन में जाने की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि जब हम चार्ट्स देखते हैं तो उसमें रिट्रेसमेंट्स और एक्सटेंशंस, तो जो भी फिगर 100 के नीचे है वो रिट्रेसमेंट के लिए काम आती है और जो भी फिगर्स 100 के ऊपर है वो एक्सटेंशन के लिए काम आती है। ये 100 क्या है? ये 100 है 100%। लेट्स से हम यहाँ पर देखते हैं कि कोई प्राइस है, उसका 2100 का भाव था और अब वो 2200 हो गया, मतलब कितना बढ़ गया? 100 पॉइंट्स। अब मार्केट कैसे चलता है? मार्केट वेव्स में चलता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे। तो ये जो ऊपर नीचे ऊपर नीचे है तो उसमें क्या होगा, ये प्राइस जो है 2200 से नीचे आएगी, क्योंकि 2100 से 2200 गई है तो 2200 से नीचे आएगी। कितनी नीचे आ सकती है? तो ये डिफरेंस निकाला जाता है 100 और उसका तो हम इसको 61.8% या तो हम परसेंट डाल दें या हम 0.618 से उसको डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो कितना आएगा, हम यहाँ पर 100 मल्टीप्लाइड बाय 0.618 मतलब 61.8 रुपीस तक ये नीचे आ सकता है। मतलब 2200 से गिर के ये कहाँ तक आ सकता है, उसमें से हम अप्रॉक्सीमेट 62 रुपीज़ माइनस कर देते हैं तो अप्रॉक्सीमेट 2138 तक आ सकता है। ये तो मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि 61.8 गोल्डन रेशियो के नाम से जाना जाता है, और वो इसलिए कि ऐसा कहते हैं कि अगर मार्केट में तेजी है तो 61.8 से नीचे मार्केट को नहीं जाना चाहिए।
लेकिन ये भी कहा जाता है कि अगर ये 38.2 से घूम गया तो मतलब बाजार फुल बुलिश जोन में है अभी तक। ये बहुत ज़्यादा एलियट वेव्स जो प्रैक्टिस करते हैं वो लोग यूज़ करते हैं, लेकिन फिर भी आप और हम एक नॉर्मल ट्रेडर की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। जी बिल्कुल, और मैं आपको उसी के साथ कुछ दिखा रही हूँ चार्ट पे, देखिए कि मैं फिब को कैसे यूज़ करती हूँ।
Jyoti Mam के सभी वीडियोस और कोर्सेज पे हमारे यूजर्स ने कमाल का फीडबैक दिया है और हमारे यूजर्स की रिक्वेस्ट पे हमने Jyoti Mam के साथ फिबोनाची पे एक नया कोर्स लॉन्च किया है। इसमें हमने फिबोनाची के बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक सब कुछ कवर किया है। हम ये इसलिए कह पा रहे हैं क्योंकि Jyoti Mam खुद फिबोनाची इंडिकेटर 10 से भी ज़्यादा साल से यूज़ कर रही हैं, तो उनकी पकड़ फिबोनाची को लेकर अनपैरेलल्ड है। ये कोर्स अभी लॉन्च ऑफर में चल रहा है, तो आप जल्दी से जाके बाय कर सकते हैं। So hurry up before it expires.
ये एक चार्ट मैंने ओपन किया और अगर आप देखेंगे तो इसमें जो मार्केट चला है वो ये वेव्स में चला है, मतलब ऊपर गया, नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर थोड़ा सा नीचे आया, फिर ऊपर, तो वेव्स में चला है, ठीक है। अब इसी को हम क्या करते हैं, retracement बनाते हैं। मैं trading व्यू यूज़ करती हूँ, पेड सॉफ्टवेयर है, और फिब retracement मैं इसी में से यूज़ कर रही हूँ। यहाँ से हम क्या करते हैं, ये जितने लो पॉइंट्स हैं और हाई पॉइंट्स हैं उनको टच करते हैं। तो यहाँ पे एक लो पॉइंट है, ये वाला मैं बाद में करती हूँ, ये पहले बताती हूँ। ये एक लो पॉइंट है, ये लो पॉइंट से मैं ये हाई पॉइंट को टच करूँगी और इसको सीधा आगे तक एक्सटेंड कर दूँगी। तो ये ऊपर वाला पॉइंट जो है वो नीचे तक आना चाहिए। अब आपको अगर थोड़ा सा कंफ्यूजन है तो सिर्फ यहाँ तक ही बनाइए, एकदम आगे तक मत बनाइए। अगर आप देखेंगे तो प्राइस जो है कहाँ से रिट्रेस की, 61.8। तो मैंने अभी क्या कहा था, मार्केट ओवरऑल बुलिश जोन में है तो 61.8 से घूम सकता है। यहाँ पर 61.8 से मार्केट फिर घूम गया, ऊपर गया और नया रेंज बना दिया। तो ये retracement हम सपोर्ट के रूप में काम पे लेते हैं, मतलब प्राइस यहाँ से रिटर्न ऊपर की तरफ जा सकता है, it will work like a support. अब मैं आती हूँ अपने एक प्रीवियस पे और इसके साथ में एक छोटी सी ट्रिक भी आपको सिखाती हूँ कि कभी-कभी ऐसा होता है और हम लोग को देखने मिलता है, जैसे इस केस में है ये बॉटम, और ये टॉप, इसको जब मैं एक्सटेंड करती हूँ तो हमें एक चीज़ देखने मिलती है कि ये प्राइस बीच में से घूमा है। तो ऐसी सिचुएशन में मैं एक और चीज़ का सपोर्ट लेती हूँ और मैं जो चीज़ का सपोर्ट लेती हूँ वो कई बार मुझे हेल्प करता है एग्जैक्ट बॉटम ढूँढने में। हमेशा करेगा ज़रूरी नहीं है, कोई भी चीज़ हमेशा वर्क करे ये ज़रूरी नहीं है। तो इसलिए अब मैं नहीं जानती आपको पता है कि नहीं, लेकिन मैं जो करती हूँ वो ये है कि सेम इसी के बॉटम पॉइंट से ये बॉटम पॉइंट आरएसआई और ये टॉप पॉइंट और ये लिया प्राइस ने एग्जैक्ट सपोर्ट एट 61.8। प्राइस ने ये देखिए यहाँ पे आरएसआई ने लिया 61.8 का सपोर्ट, प्राइस 50 के थोड़ा नीचे है लेकिन आरएसआई 61.8 से एग्जैक्ट सपोर्ट ले रहा है। मतलब यहाँ से अगर वो घूम जाता है तो it can again go in upward direction, subject to साथ में मुझे ओपन लो कहीं तो दिखे, यहाँ पे ओपन हाई दिख रहा है, आरएसआई सपोर्ट दे रहा है, RSI, all these indicators, oscillators, everything are supportive. Ultimately जो कैंडल पे प्राइस एक्शन है that is the most important thing. तो यहाँ पे ये ओपन हाई है, मैं बिल्कुल एक्शन नहीं लूँगी। नेक्स्ट डे ओपन लो है, मैं शायद यहाँ पे भी एक्शन ना लूँ बिकॉज प्राइस ने ना कल का लो तोड़ा है ना हाई तोड़ा है, है ये सपोर्ट के पास में, but to be very honest यहाँ पे डर लगता है, हिम्मत नहीं होती है। लेकिन यहाँ पे ओपन लो भले गैप अप है लेकिन ओपन लो तो है साथ में, और यहाँ से फिर मैं ट्रेड पकड़ती हूँ और आगे चलते हैं। फिर यहाँ से जब वो गिरा था तो वापस यहाँ तक जो मैंने अभी आपको दिखाया था retracement. तो इस तरह से मैं देखते रहती हूँ और करते रहती हूँ। देखा आरएसआई पे भी फिब का retracement वर्क करता है, मैक्सिमम टाइम्स ये मुझे हेल्प करता है, हंड्रेड परसेंट नहीं करता है। हंड्रेड परसेंट दुनिया में कोई चीज़ काम नहीं करती है। हम खुद ही हंड्रेड परसेंट एक्टिव रोज़ नहीं रहते हैं, रोज़ तो क्या हर घंटे में भी हंड्रेड परसेंट एक्टिव नहीं रहते हैं। हंड्रेड परसेंट जो हम अपना दे सकते हैं वो भी हम अभी दे रहे हैं, हो सकता है थोड़ी देर बाद हम अपना हंड्रेड परसेंट ना दे पाएँ, ऐसा पॉसिबिलिटी है। आज दे सकते हैं कल नहीं दे पाएँ, तो किसी भी चीज़ की हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं होती। चलिए दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, थोड़ा सा शॉर्ट देखते हैं।
यहाँ से लिया और ये टॉप और ये बॉटम। सबसे पहले हम छोटा देखेंगे। क्यों क्यों देखेंगे छोटा छोटा? बिकॉज हम ट्रेडर हैं। अभी अगर हम ट्रेडर हैं तो हम ये चाहेंगे कि थोड़ा छोटा छोटा फास्ट फास्ट मिले। जब बड़ा फॉल होता है या बड़ा करेक्शन होता है या बड़ा मूवमेंट होता है तो हम थोड़ा सा और बड़ा ड्यूरेशन लेते हैं। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो प्राइस थोड़ा नीचे तक उतरा है और फिर घूमा है। तो let us see RSI, क्या आरएसआई ने मुझे सपोर्ट दिया था वो टाइम पे? Let us सी क्या कहना है। हाँ, क्या दिख रहा है? अगर प्राइस ने 50% के बीच में से वही घुमाया है, मतलब 38 और 50 के पास से घुमाया है, तो आरएसआई ने एग्जैक्टली मुझे 61.8 से टर्निंग दी है। बैठा ना, मैंने कहा मैक्सिमम टाइम बैठता है, इसे कमिटमेंट मत समझिएगा। बट अगर इसे कभी ट्राई नहीं किया है और आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो कभी ट्राई करके देखिए तो सही कि आपके साथ भी बैठता है क्या। और अगर मार्केट में बड़ा फॉल होता है तो मैं यहाँ तक लेके जाती हूँ। अगर बड़ा फॉल नहीं है, छोटा फॉल है, तो मैं यहीं से ले जाऊँगी। अब यहाँ पर ये बड़ा फॉल है तो मैं क्या करूँगी कि ऐसी सिचुएशन में यहाँ पर ये और ये बड़ा टॉप, बिल्कुल देखिए वहीं पर इसके नीचे क्लोज नहीं दिया है कहीं पे भी, राइट। अच्छा, यहाँ पर भी अगर हम बड़ा देखें तो यहाँ पर भी इसने नीचे क्लोज नहीं दिया है 38.2 के। यहाँ पर तक लेके आए तो भी इसने 38.2 के नीचे क्लोज नहीं दिया है। तो इस तरह से हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये है फिब रिट्रेसमेंट। फ्रेंड्स, बहुत बार मार्केट फॉल हो रहा होता है और आपने सुना भी होगा सेल ऑन राइज। तो ऐसी सिचुएशन में तो क्या हम ये वाला फिब बना सकते हैं जो हमें रेजिस्टेंस बताता है कि कहाँ पे रेजिस्टेंस आ सकता है, राइट। देखिए बराबर 38.2 से बैंक निफ्टी घूम गई है और नीचे आ गई है। चलिए आपके लिए ये भी एक ट्राई करके देते हैं, क्या यहाँ भी काम होगा? क्या कहते हो? हुआ एग्जैक्टली, राइट। मैक्सिमम टाइम करता है, हमेशा नहीं करेगा। तो किसी ने मुझे पूछा क्या फिब आरएसआई पे भी ड्रॉ कर सकते हैं? भाई फिब के लेवल से है, मैं कहीं भी ड्रॉ कर सकती हूँ, सब्जेक्ट टू उसकी वहाँ पे वैल्यू दिखनी चाहिए। तो क्या करते हैं, दोनों का कॉम्बिनेशन लेते हैं और दोनों पे support resistance कोई भी लेवल का हो मिल जाए, वंडर्स काम करता है। जैसे रिट्रेसमेंट होता है वैसे ही एक्सटेंशन होता है।
क्या होता है कि जब करेक्शन होता है तो हम retracement लगा लेते हैं, अप या डाउन जो भी होगा, लेकिन जब प्राइस नए रेंज में होगी तो हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि ये कहाँ तक जा सकता है? तो उसके लिए हम एक्सटेंशन बनाएंगे। एक्सटेंशन में हम क्या करते हैं, हम दो पॉइंट यूज़ करते हैं। लेट्स से यहाँ पे ये लो है और ये हाई है और यहाँ पे फिर ये लो पॉइंट है, राइट। तो ये पूरा वेव का हम हाई लो, मतलब लो हाई लो ऐसे स्टार्ट करके और इसका एक्सटेंशन बनाएंगे। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ट्रेंड बेस्ड फिब एक्सटेंशन है, इसको हम यूज़ करेंगे, न कि retracement को। यहाँ से लाइन जाएगी सीधे ऊपर तक और यहाँ हम इसे छोड़ देते हैं, और वैसे नहीं छोड़ देते, डबल क्लिक नहीं, उसके बाद इसे नीचे तक लेके आते हैं। आप सोचते होंगे कि मुझे दो ही लाइन क्यों दिख रही है, ज़्यादा क्यों नहीं दिख रही है। तो ये वैल्यूज़ जो है, यहाँ जो सेटिंग्स है इसमें भी हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ से सेटिंग्स, सेटिंग्स में जाके अगर देख रहे हैं तो सारे नंबर्स डाले हुए हैं। तो मैं ये चाहूँ तो इसको और भी ऐड कर सकती हूँ अगर मुझे चाहिए तो। 1.318, फिर उतने सब आ जाएंगे, फिर 1.27, ये सब जैसे जैसे मैं चाहती हूँ वैसे वैसे मैं ऐड कर सकती हूँ, तो आ जाएंगे। अब ये जो है ये क्या बता रहा है कि प्राइस आपका यहाँ से यहाँ तक गया। अच्छा, बड़ा रेंज मैंने क्यों लिया, बिकॉज अभी मार्केट जो है बुल रन में है और अच्छी तरह से ऊपर जा रहा है। यहाँ तक गया, फिर करेक्ट किया, और करेक्ट भी छोटा मोटा नहीं, कम से कम भी हज़ार पॉइंट अगर ये करेक्ट करता है, that works to around 25%। तो मैं बड़ा मूव लेती हूँ और इसका अगर मैं देखती हूँ तो यहाँ पे आके एक चांस है कि वो अटक सकता है। कितना है ये, यहाँ से यहाँ तक की जो रेंज है और फिर यहाँ है उसके ऊपर का 0.618, उसके ऊपर 100, मतलब जितना ये लेंथ है उसका यहाँ से 61% है। और अगर मैं 100 करती हूँ तो यहाँ से ऊपर कितना मूवमेंट आ सकता है, जितना यहाँ से यहाँ तक। तो इतना दिमाग ना लगा के मैं सीधा सीधा retracement एक्सटेंशंस यूज़ करती हूँ। सब कुछ बना बनाया है, सिर्फ ड्रॉ करना है, समझना है, आगे बढ़ना है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप भी प्रैक्टिस कीजिए और देखते रहिए। आपको जो वीडियोस पसंद आते हैं उन्हें लाइक्स करेंगे तो मुझे पता चलेगा कि आपके लिए मैं और किस में एडवांस वर्जन बना सकती हूँ। प्लस जैसे आपने इस टॉपिक की डिमांड रखी वैसे आप और भी टॉपिक्स रख सकते हैं। मैं बना रही हूँ वीडियोस क्योंकि दो ही दिन मिलते हैं मुझे वीडियोस बनाने के लिए और वो दिन में मैं वीडियोस बनाती हूँ। जितने बना सकती हूँ वो दो दिन में बनाऊँगी और बनाते रहूँगी। टॉपिक्स भी बहुत सारे हैं और दो दिन तो टाइम बहुत होता है, काफ़ी बना सकते हैं वीडियोस। लेकिन क्या है कि एडिटिंग वगैरह में टाइम लगता है और एक साथ नहीं डाल के हफ्ते में एक या दो वीडियो जैसे जैसे एडिटिंग हो जाते हैं हम आप तक पहुंचा देते हैं। तो कमेंट में हमें बता दीजिए आपको और कौन से वीडियोस चाहिए और जैसा मैंने कहा है जिसको लाइक करेंगे उसके ऊपर हम एडवांस टॉपिक ज़रूर बनाएंगे। Thank you.